जामताड़ा के पत्थर चापड़ा पॉलिटेक्निक कॉलेज में मदगर्णा के दौरान महागजबंदन के कॉंग्रस प्रत्याशी डॉक्टर इर्फान अंसारी की जीत को लेकर कारेकरता सुबह से ही आश्वस्त नजर आ रहे थे मदगर्णा के दौर के बाहर प्रत्येक्चक्र की समापती के बाद विभिन प्रत्याशियों को मिले मत्स से जुड़ी गोशना के साथ ही कॉंग्रस कारेकरताओं का विश्वास होता जा रहा था आलम ये था कि कॉंग्रेस कारेकरता हार जीत को लेकर नहीं बलकि हार जीत के अंतर को लेकर चर्चा में जुटे हुए थे जैसे जैसे मदगलना की चकर करीब आ रहे थे वैसे वैसे कारिकरता मदगलना प्रवेश द्वार के सामने जंडा ढोल नगालों की थाप पर कारिकरता जूम रहे थे डॉक्टर रिर्फान अंसारी की जीत सुनिश्चित होने के बाद जैसे ही मदग्रना केंद्रू से बाहर निकले सलक पर जूम रहे कारिकरताओं की भीड उनकी एक जलक पाने को उनकी तरफ दौर पड़ी इसी बीच कारिकरताओं ने आतिश बाजी का अंतिजाम कर रखा था और आतिश बाजी का दौर शुरू हो गया ऐसा लग रहा था मानव की सलक पर दिवाली मनाई जा रही है जेमियम के एक एक कारिकरताओं को और खासकर जार जिनी के एक एक कारिकरताओं को मैं जित कैसर देना चाहता हूं जो दिन रात मेरे साथ मेरे साथ मेरे रहे और इसी महायुद में हमारा इमांदारी से साथ दिया इसका परिणाम में की वाल जिता हूँ जनता काफी मांग कर रहे हैं, कहीं मात पूर्ण चीजों यह हैं कि आप से 5 वर्ष में फुटा हुआ है, उन्हें केसे फुटा करें। सरकार की ब्रहती है, तो सारा काम चलता है। मैं तो विपक्ष में था तो मैं देखा हैं, सत्ता का दिरुपयोग किसु कहते हैं। तो निश्यत वर्ष में तो मैं दुरुपयोग नहीं करूंगा। सदुपयोग करूंगा अच्छी काम में जनता का दिल जितने काम करें। ताकि तिस्ती बार जनता मुझे मुझे मौका दे। भाज़पा का जो पैसक पार का जो लक्ष था। साफ होगे बादे। अब पैसर नहीं है। तड़ी पार होगी है। 65 किलोमेटर लगवर्दास की घर की दुरी रह गई है। जिस दिन सरकार बनेगी वो दुरी जीरो हो जाएगा और वो चुत्री और सिफ्ट कर जाएगा।